C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का चौदहवां सबक कहाँ से आया, किसने पकाया? सफ़ा नंबर बयानवे। इस सफ़े पर छह तस्वीर दी गई हैं। पहली तीन तस्वीरें वीनू का ख़ानदान और दूसरी तीन तस्वीरें रानी का ख़ानदान उन्वान से दी गई हैं। पहली तीन तस्वीरें वीनू का ख़ानदान। पहली तस्वीर में एक खातून चक्की पर गेहूँ पीस रही है और एक शख्स झाड़ू लगा रहा है। दूसरी तस्वीर में एक खातून, एक शख्स और एक लड़की बैठकर खाना खा रहे हैं। तीसरी तस्वीर में लड़की साइकिल पर सवार कहीं जा रही है और खातून और वो शख्स अखबार पढ़ रहे हैं। रानी का ख़ानदान। इस उन्वान की पहली तस्वीर में एक खातून बावर्ची खाने में बैठकर खाना पका रही है। दूसरी तस्वीर में एक लड़की दो अशखाश को खाना परोस रही है। तीसरी तस्वीर में एक खातून अपने सर पर बोझ लिए हुए है और एक बच्ची अपने सर पर पानी का मटका लेकर आ रही है और एक शख्स अखबार पढ़ रहा है। ऊपर दी गई तस्वीरों को देखो। दोनों खानदानों में लोग किस तरह के काम कर रहे हैं। क्या तुम्हारा खानदान उन दोनों में से किसी एक खानदान की तरह है? अगर हाँ तो किसके जैसा? तुम्हारा खानदान उस खानदान से कैसे मिलता है? सनफ़ी किरदार जैसे मौजू पर तबादला ख़याल हस्सास तरीक़े से और समझदारी से करना चाहिए, ताकि बच्चे इस मौजू पर सवाल तो कर सकें, मगर दूसरे के जज्बात को ठेस न पहुंचाएँ। सफ़ा नंबर तिरानवे। अगर नहीं तो आओ तुम्हारे ख़ानदान के बारे में बातें करते हैं। क्या तुम्हारे घर में सब लोग एक साथ खाना खाते हैं? अगर नहीं तो क्यों नहीं? सबसे आखिर में कौन खाना खाता है? खाना पकाने में कौन मदद नहीं करता है और क्यों? अपने घर में और अपने किसी दोस्त के घर में फहरिस्त में दिए गए कामों को कौन लोग करते हैं? मालूम करो और लिखो। तुम कुछ और काम भी फहरिस्त में जोड़ सकते हो। यहाँ एक जदूल दिया गया है। इसके पहले कॉलम का उन्वान है काम, दूसरे कॉलम का उन्वान है कौन करता है।
इस कॉलम के दो सब कॉलम हैं। पहला कॉलम है तुम्हारे घर में, दूसरा कॉलम है तुम्हारे दोस्त के घर में। काम, खाना pakaana, बाजार से सामान खरीदना, झाड़ू लगाना, बर्तन साफ करना, पानी भरना। यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर चौरानवे। ज़्यादा काम कौन करता है? तुम्हारे घर में, दोस्त के घर में। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। जो खाया वो कहाँ से आया? नीचे कुछ खाने पीने की चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं। जो चीज़ें हम पेड़ पौधों से हासिल करते हैं, उन पर हरे रंग से निशान लगाओ। जो चीज़ें तुम्हें जानवरों से मिलती हैं, उन पर लाल रंग से निशान बनाओ। खाली जगहों में कुछ नाम तुम भी जोड़ो। शहद, हल्दी, मछली, मक्का, दूध, लीमू, पालक, आलू, अजवाइन, अंडा, गोश्त, केला, टमाटर, प्याज। जब तुम बीमार पड़ते हो, क्या पौधों से मिलने वाली कोई दवा इस्तेमाल करते हो? कौन सी इस्तेमाल करते हो? चोट लगने पर, पेट दर्द होने पर। यहाँ अपने जवाबात दर्ज करें। बच्चों के Aas Pass के माहौल में पाए जाने वाले उन पेड़ पौधों की शनाख्त में मदद कीजिए जिनका इस्तेमाल दवाइयों के तौर पर होता है। इससे अद्वियाती पौधों के बारे में उनके रिवायती इल्म में इजाफा होगा। सफ़ा नंबर पचानवे। खांसी के लिए, दांत में दर्द होने पर। हर चीज़ के लिए सही टोकरी चुनो, लाइन खींचकर मिलान करो। इस सफ़े पर एक गोल दायरा बनाया गया है जिसके इर्द गिर्द चार टोकरियाँ बनी हैं। पहली टोकरी पर लिखा है फूल, जो कि दाईं जानिब है। बाईं जानिब बनी टोकरी पर लिखा है पत्ते। फिर दायरे की निचली तरफ दाईं जानिब पर लिखा है फल और बाईं जानिब पर लिखा है पौधे का कोई और हिस्सा।
दायरे के अंदर कुछ अल्फाज दर्ज हैं। कचनार के फूल, अदरक, आम, आंवला, चने, कटहल, पालक, कमल ककड़ी। इस लफ्ज़ का मिलान पौधे का कोई और हिस्सा नाम की टोकरी से किया गया है। गोभी, फ्रेंच बीन, मूली, कड़ी पत्ता, गाजर, सरसों, आलू, केला। अब आप इन टोकरियों से सही चीज़ों का मिलान कीजिए। इस सबक में पौधों के कुछ ऐसे हिस्सों को दिया गया है जो हमारे खाने का हिस्सा हैं। तबादला ख़याल के ज़रिए इस फहरिस्त में मज़ीद इजाफ़ा किया जा सकता है। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का चौदहवां सबक कहाँ से आया, किसने पकाया, यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.